दोस्तों आज के इस video में हम आपको बताएंगे ऑक्सफोर्ड बेसिक इंग्लिश ट्रांसलेशन के exercise 95 का सॉल्यूशन। और दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं और पीछे वाला video आप देखना चाहते हैं तो सीधा हमारे चैनल पर जाइए, नहीं तो पीछे वाले video का लिंक इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, आप वहां से भी देख सकते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पे कहा जा रहा है translate into English, अर्थात अंग्रेजी में अनुवाद करें। और सेंटेंस हमारे पास 10 बजा है, 10 नहीं बजा है, क्या 10 बजा है, जैसे कि पीछे था तो यहाँ पे दो भर गया है, एक निगेटिव सेंटेंस और दूसरा इंट्रोगेटिव सेंटेंस। तो इसे बनाए कैसे हम, जैसे देखिए पहला है 10 बजा है, तो इसके लिए आपको पता है इट यूज करना है, इट, इट और इज, इट इज, ठीक है, इट प्लस इज, और था रहे तो वाज भी यूज कर लेना है, वाज, इट के बाद इज या वाज, ठीक है। और इसके बाद जैसे 10 रहे तो यहाँ 10 डालना है, जो रहे सो डालना है 10, और ओ क्लॉक डाल देना है, ओ क्लॉक इसके लिए, इसके लिए, ठीक है, ये फर्स्ट के लिए। 10 नहीं बजा है तो क्या करना है, सेम ऐसे ही ईट हमको लिखना है, यहाँ पे ईट लिखना है, ईट और इज या वाज रहेगा ही, ठीक है। और इसके बाद नॉट डाल देना है, क्योंकि नहीं है तो नॉट यहाँ लिख देना है, नॉट। और वैसे ही 10 है तो 10 को 10 लिखेंगे और ओ क्लॉक डाल देंगे, ओ क्लॉक, ठीक है। अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ है दोस्तों, क्या 10 बजा है, तो ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। तो इसके लिए क्या करेंगे, इज या वाज पहले आ जाएगा, क्या जाएगा, इज या वाज पहले आ जाएगा, इज या आपको वाज पहले आ जाएगा, ठीक है। और इसके बाद आपको ईट का प्रयोग करना है, इसके बाद आपको ईट का प्रयोग करना है, ठीक है, ईट का प्रयोग करना है। और इसके बाद जो है 10 रहे तो 10 यूज करना है, 10 और ओ क्लॉक डाल देना है, ओ क्लॉक इस तरह से, और क्वेश्चन साइन देना है आपको। देखिए हम बनाते हैं, जैसे देखिए 10 बजा है, क्या लिखा हुआ है, 10 बजा है, तो आप लिखिएगा it, it is ten o'clock, it is ten o'clock. 10 नहीं बजा है तो लिखेंगे it is not ten o'clock, it is not ten o'clock. क्या 10 बजा है तो इज पहले आ जाएगा, is it ten o'clock question sign. साढ़े चार बजा है, साढ़े चार तो जानते हैं आप, साढ़े चार का साढ़े चार बजा रहा है तो हाफ पास्ट लिखते हैं, क्या लिखते हैं, हाफ पास्ट। तो लिखेंगे इट, ऐसे भी आप इट लिख सकते हैं, it is half past, half past साढ़े चार है तो फोर, फोर, और ओ क्लॉक भी लिख सकते हैं, ओ क्लॉक लिखिए, it is half past four o'clock, साढ़े चार नहीं बजा है, लिखेंगे it it is not half past four o'clock o'clock. क्या साढ़े चार बजा है? तो पहले आप यहाँ पे इज डालिए, is is it is it half past four o'clock, clock है, C L O C K, clock. Question sign होगा दोस्तों यहाँ पे, क्वेश्चन साइन। आगे देखिए, सवा चार बजा था, सवा चार है तो लिखिए इट था है तो वाज, इट वाज। तो सवा के लिए दोस्तों हम यूज करेंगे अ क्वार्टर पास्ट। क्या यूज करेंगे? अ क्वार्टर पास्ट। तो it is a quarter, quarter past, past four है, फोर, फोर। ऐसे भी आप लिख सकते हैं, क्लॉक ना लिखिएगा तो भी चलेगा, ठीक है। आगे देखिए, सवा चार नहीं बजा था तो लिखिए it was not a quarter, quarter past four. क्या सवा चार बजा था? तो पहले वाज लिख दीजिए, was, was it a quarter, was it a quarter past four, four यहाँ लिख लीजिए, फोर होगा यहाँ पे देखिए, F O you are four. देखिए सुबह है तो लिखिए इट इज मॉर्निंग। सुबह नहीं है लिखिए इट इज नॉट मॉर्निंग। क्या सुबह का समय था? तो वाज पहले लिखिए, was it, was it morning, question sign दीजिए। रात का समय था, लिखिए it was night, it was night. आगे कुछ और है और यहाँ हम नोट किए हुए हैं, देखिए।
क्या है? रात का समय नहीं था, रात का समय नहीं था तो लिखिए it was not night, it was not night. क्या रात का समय था? तो लिखिए पहले was, was it night question sign. सन उन्नीस सौ चौरासी था, लिखिए इट वाज 1984। सन उन्नीस सौ चौरासी नहीं था, लिखिए इट वाज नॉट 1984। क्या सन उन्नीस सौ चौरासी था? तो लिखिए पहले was, was it 1984 question sign दीजिए, क्वेश्चन साइन।